जय हिंद दोस्तों, मैं हूं सुहेल और आप देख रहे हैं SPORTS LAB. तो दोस्तों टाटा IPL 2023 का मिनी ऑक्शन जो कि 23 दिसंबर को होने वाला है, यह ऑक्शन जो कि कोची में होगा। तो दोस्तों इससे पहले Gujarat Titans कौन-कौन से खिलाड़ी को टारगेट करने वाला है, टॉप 5 खिलाड़ी का नाम सामने आ चुका है। या दोस्तों बता दें कि Gujarat Titans के पास कुल 19 करोड़ 25 लाख रुपया है जो कि मिनी ऑक्शन में खर्चा करने वाली है। तो दोस्तों बात करें उन 5 बड़े खिलाड़ी जिन्हें मिनी ऑक्शन में Gujarat Titans टारगेट करने वाला है, तो दोस्तों सबसे बड़ा जो नाम निकल के आ रहा है वह है मयंक अग्रवाल। या दोस्तों बता दें कि मयंक अग्रवाल बेहतरीन बल्लेबाज है, इंडियन खिलाड़ी है, टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं और पंजाब किंग्स के पहले हिस्सा थे लेकिन अभी वो रिलीज कर दिए। तो दोस्तों मयंक अग्रवाल को पीछे जाने वाली है Gujarat Titans, क्योंकि Gujarat Titans के एक इंडियन और टॉप ऑर्डर बल्लेबाज चाहिए जो कि काम कर सकते हैं मयंक अग्रवाल। वहीं दोस्तों बात करें दूसरे खिलाड़ी का, तो दोस्तों वह है जो रूट। या दोस्तों बता दें कि मॉडर्न डे क्रिकेट में सबसे बेहतरीन बल्लेबाजों में से एक माने जाते हैं जो रूट। भले ही वो उतना टी ट्वेंटी अभी नहीं खेलते हैं लेकिन टी ट्वेंटी में इनका एवरेज बेहतरीन रहा है और ऐसे में जो रूट के पीछे भी जाने वाली है Gujarat Titans मिनी ऑक्शन में। वहीं दोस्तों बात करें तीसरे खिलाड़ी के, तो दोस्तों वह है क्रिस जॉर्डन। बता दी कि क्रिस जॉर्डन एक बेहतरीन खिलाड़ी है, अभी इंग्लैंड की तरफ से खेलते हैं और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 में जीत में अहम भूमिका निभाए थे क्रिस जॉर्डन। बता दें कि एक ऑलराउंडर का भी यह काम कर सकते हैं, नीचे अगर अच्छा बैटिंग भी करते हैं और साथ में डेथ बॉलिंग भी अच्छा करते हैं। तो दोस्तों क्रिस जॉर्डन के पीछे भी जाने वाली है Gujarat Titans मिनी ऑक्शन में। वहीं दोस्तों बात करें चौथे खिलाड़ी का, तो दोस्तों वह है बेन स्टोक्स। या दोस्तों Ben Stokes one of the best और ग्रेटेस्ट खिलाड़ी है अभी मॉडर्न क्रिकेट में। बता दें कि बेन स्टोक्स ना सिर्फ इंग्लैंड को वनडे बल्कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी जीत में बेहद ही अहम भूमिका निभाए थे और इस ऑक्शन के सबसे बड़े खिलाड़ी हो सकते हैं। लेकिन Gujarat Titans की इनके पीछे जाने वाली है मिनी ऑक्शन में और हो सकता है कि आपको Gujarat Titans की तरफ से खेलते हुए नजर आ सकते हैं बेन स्टोक्स। बात करें पांचवें खिलाड़ी का, तो दोस्तों वह है मनीष पांडे। या दोस्तों मनीष पांडे जो कि बेहतरीन बल्लेबाज है, इंडियन खिलाड़ी है। इससे पहले वह लखनऊ सुपर जायंट के हिस्सा थे लेकिन इस वर्ष रिलीज कर दिए लखनऊ सुपर जायंट मनीष पांडे को और मनीष पांडे के पीछे जाने वाली है Gujarat Titans क्योंकि उन्हें इंडियन बल्लेबाज चाहिए जो कि मनीष पांडे पूरा कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे ही आप पांच ऐसे खिलाड़ी हैं जिनके पीछे टारगेट करने वाली है मिनी ऑक्शन में Gujarat Titans. तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और किस टीम को आप देखना चाहते हैं कि कौन-कौन से खिलाड़ी टारगेट करेगी हमें कमेंट बॉक्स में यह भी बताइए। तब तक ले मिलते हैं हम आपको अगले वीडियो में।